इस वीडियो में marking ऑफ और marking off Table के बारे में पूरी जानकारी लेंगे। जिन पॉइंट के ऊपर डिस्कशन करेंगे वो है marking off, witness mark, introduction of marking table, material of marking table, construction of marking table और marking टेबल की प्रिकॉशन कैसे ली जाती है, इसके बारे में हम लोग विस्तार पूर्वक जानकारी लेंगे। दोस्तों, अगर आप नए हो, हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा और सबसे पहले वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन पर क्लिक जरूर कीजिएगा। अब हम जानते हैं marking आपके बारे में। जब किसी जाप को बनाया जाता है तो उस पर ड्राइंग के अनुसार marking करनी पड़ती है। की हुई marking के अनुसार कारागिर जाप को तैयार करता है। इस प्रकार जाप बनाने से पहले उस पर marking करने की क्रिया को marking out कहते हैं। marking की हुई लाइनों से जाप बनाते समय कारागिर को पथ प्रदान करती है, जिससे वह जाप को सही माप में बना सकता है। marking करने से कारागिर को यह पता लग जाता है कि जाप का सही आकार बनने के लिए सबसे पहले फाइलिंग या मशीनिंग या स्वाइंग कौन से ऑपरेशन करना है और कितनी मात्रा में धातु काटनी है, इस बात का अंदाज़ा उसे लग जाता है और उसके हिसाब से वो ऑपरेशन चालू कर देता है। विटनेस ऑफ मार्क, धातु के सरफेस पर marking करने के बाद हाथ में बार-बार पकड़ने से की हुई marking मिटने की संभावना रहती है। इससे बचने के लिए marking की हुई लाइनें के साथ सुविधा के अनुसार पंच के द्वारा कुछ दूरी पर स्थायी निशान लगाए जाते हैं। पंच मार्क मशीनिंग या फाइलिंग करते समय अंत तक रहते हैं, जिससे कार्य करते समय कारागिर को गाइड प्रदान करते हैं। उसे विटनेस ऑफ मार्क कहते हैं। इंट्रोडक्शन ऑफ marking टेबल, इसके ऊपर टूल्स और जाप रखकर marking की जाती है। ये वर्गाकार या आयताकार होता है, जो ज़रूरत के हिसाब से आप उपयोग में ला सकते हो। और इसके जो नीचे वाला हिस्सा होता है उसमें ग्रिड बनी रहती है।
Material of marking table. Marking table हमेशा कास्ट आयरन से बनाए जाते हैं, जो अलग अलग साइज में उपलब्ध होते हैं। जैसे कि आप इस टेबल में देख सकते हो, one thousand M M into one thousand M M के साइज़ के भी उपलब्ध है। वहाँ से आपको seven thousand into two thousand five hundred M M तक का आपको अलग अलग आकार में वो मिलेंगे। इस टेबल में आपको दिखाया गया है जो अलग अलग साइज के marking टेबल है। कंस्ट्रक्शन ऑफ marking टेबल, इसकी बनावट स्क्वायर या रेक्टेंगल आकार की होती है, जो कास्ट आयरन से बनाए जाते हैं और इसको माइल्ड स्टील के स्टैंड के ऊपर फिट किया दिया जाता है। यह स्टैंड एंगल से बनाए जाते हैं, जिसकी ऊंचाई 75 सेंटीमीटर से 90 सेंटीमीटर तक रखी जाती है और इसके ऊपर किसी भी जॉब को और marking टूल्स को रखकर marking की जाती है। इस तरह से ये अलग-अलग पर्पज के लिए प्रयोग में लाए जाते हैं, जैसे कि आप देख सकते हो। अब हम जानते हैं precaution of marking table. Marking table के प्रिकॉशन क्या-क्या लेने चाहिए, इसके बारे में जानकारी लेते हैं। कार्य करने से पहले इसको अच्छी तरह से साफ कर लेना चाहिए। marking टेबल के ऊपर कभी भी हैमर से चोट नहीं लगानी चाहिए। अगर चोट लगाते तो उसकी एक्यूरेसी ख़राब हो जाएगी। कार्य करने के बाद इसको अच्छी तरह से साफ कर लेना चाहिए और उसके ऊपर तेल की पतली फिल्म लगा देनी चाहिए। दोस्तों, इस तरह से हमने marking अप और marking off Table के बारे में जानकारी ली। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो आप हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलेगा और नए वीडियो के नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन पर क्लिक जरूर कीजिएगा।